अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क और आप नमस्कार Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। भारत से तनाव कम करने के लिए चीन एक तरफ तो बातचीत करता है, दूसरी तरफ घुसपैठ का प्रयास भी करता है। डोकलाम विवाद के बाद सिक्किम एक बार फिर से चर्चा में है, क्योंकि चीनी सैनिकों ने किया है घुसपैठ का प्रयास जो कि विफल कर दिया गया। 20 जनवरी को जो घुसपैठ का प्रयास किया गया था उस दौरान झड़प भी हुई और भारतीय सेना के साथ झड़प में 20 चीनी सैनिक घायल हुए हैं। भारतीय सेना ने एक बयान जारी करके कहा भी है कि टकराव मामूली था जो कि स्थानीय कमांडर स्तर पर सुलझा लिया गया था। चीन को एक बात ध्यान रखनी चाहिए कि ये सतर्क भारतीय सेना है, ये नया भारत है, यहाँ किसी तरह की तिकड़मबाजी चल ही नहीं सकती। आइए आपको दिखाते हैं ये जो 20 जनवरी का घटनाक्रम था ये आखिर था क्या। देखा जाए तो सीमा विवाद को लेकर भारत और चीन के बीच जारी बातचीत के बीच पड़ोसी देश ने एक बार फिर पीठ में छुरा भोंकने की कोशिश की। हालांकि जमा देने वाली ठंड और 19,000 फीट की ऊंचाई पर डटे भारतीय सैनिकों की चौकसी ने चीन को करारा जवाब दिया है। इस बार पूर्वी लद्दाख से इतर चीनी सैनिकों ने सिक्किम के Naku La में घुसपैठ की कोशिश की, जिसे रोकने की कोशिश में भारतीय सैनिकों के साथ झड़प भी हुई, लेकिन फिलहाल हालात काबू में हैं। बताया जा रहा है कि भारतीय जवानों ने एलएसी से सटे Naku La सेक्टर में शनिवार दोपहर घुसपैठ की कोशिश कर रहे चीनी सैनिकों को वापस खदेड़ दिया। इस दौरान झड़प के चलते 4 भारतीय और 20 चीनी जवान घायल हुए हैं। हालांकि अभी स्थिति तनावपूर्ण है लेकिन स्थिर है। भारतीय सेना के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि भारतीय क्षेत्र के साथ सभी पॉइंट्स पर मौसम की स्थिति खराब होने के बावजूद कड़ी चौकसी बरती जा रही है। बताया जा रहा है कि दोनों तरफ के जवानों के बीच हाथापाई हुई, लेकिन किसी तरह के हथियार का इस्तेमाल नहीं हुआ। रक्षा सूत्रों के अनुसार स्थानीय फॉर्मेशन कमांडर स्तर पर मामले को उसी दिन सुलझा लिया गया। बता दें कि Naku La काफी संवेदनशील इलाका माना जाता है, जिसका मतलब है कि इस क्षेत्र को संवेदनशीलता के चलते इस क्षेत्र में आपसी टकराव की स्थिति भी आ सकती है। दूसरी ओर भारत और चीन की सेनाओं के बीच पूर्वी लद्दाख में गतिरोध वाले बिंदुओं से सैनिकों को हटाने पर नौवें दौर की वार्ता के दौरान करीब 16 घंटे तक विस्तृत चर्चा हुई। सूत्रों ने कहा कि कोर कमांडर स्तर की वार्ता रविवार सुबह करीब साढ़े दस बजे शुरू हुई और यह सोमवार तड़के करीब ढाई बजे खत्म हुई। पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चीन की तरफ मोल्दो में यह बैठक हुई। बातचीत के बारे में जानकारी रखने वालों के मुताबिक भारत ने जोर दिया कि क्षेत्र में गतिरोध वाले स्थानों से सैनिकों को पीछे हटाने की प्रक्रिया को आगे ले जाने और तनाव कम करने की जिम्मेदारी चीन पर है। पूर्वी लद्दाख में विभिन्न पर्वतीय क्षेत्रों में करीब पचास हजार भारतीय जवान तैनात हैं। अधिकारियों के अनुसार चीन ने भी इतनी ही संख्या में अपने सैनिकों को तैनात किया है। रविवार को हुई बातचीत से करीब दो सप्ताह पहले भारत ने एक चीनी सैनिक को चीन को सौंप दिया था। इस चीनी सैनिक को पूर्वी लद्दाख में पैंगोंग त्सो के दक्षिण तट वाले इलाके में पकड़ा गया था। पता चला है कि भारत के इस कदम से सकारात्मक माहौल बना। वार्ता में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व लेह स्थित चौदहवीं कोर के commander lieutenant general PG K Menon ने किया। सैन्य वार्ता में भारत पूर्वी लद्दाख के सभी इलाकों में अप्रैल से पहले की स्थिति बहाल करने की मांग कर रहा है। दोनों सेनाओं के बीच यह टकराव 5 मई को शुरू हुआ था। दोनों पक्षों के बीच आठवें दौर की वार्ता 6 नवंबर को हुई थी, जिस दौरान दोनों सेनाओं ने गतिरोध वाले कुछ खास बिंदुओं से सैनिकों की वापसी पर व्यापक चर्चा की थी। आपको याद दिला दें कि कोर कमांडर स्तर की सातवें दौर की वार्ता 12 अक्टूबर को हुई थी, जिसमें चीन ने पैंगोंग झील के दक्षिणी तट के आसपास सामरिक महत्व के अत्यधिक ऊंचे स्थानों से भारतीय सैनिकों को हटाने पर जोर दिया था, लेकिन भारत ने टकराव वाले सभी स्थानों से सैनिकों की वापसी की प्रक्रिया एक ही समय पर शुरू करने की बात कही थी। पिछले महीने भारत और चीन ने भारत चीन सीमा मामलों पर परामर्श और समन्वय के लिए कार्यकारी तंत्र ढांचा के तहत एक और दौर की राजनयिक वार्ता की थी, लेकिन इस वार्ता में कोई ठोस नतीजा नहीं निकला था। छठे दौर की सैन्य वार्ता के बाद दोनों पक्षों ने अग्रिम मोर्चों पर और सैनिक नहीं भेजने, जमीनी स्थिति में बदलाव करने के एकतरफा प्रयास नहीं करने तथा विषयों को और अधिक जटिल बनाने वाली किसी भी गतिविधि से दूर रहने सहित कई फैसलों की घोषणा की थी।
तो चीनी सेना को एक बात स्पष्ट तौर पर समझ लेनी चाहिए कि टकराव चाहे मामूली हो, बड़ा हो, भारतीय सेना हावी रहेगी। और जिस तरीके से चीन ने जो आक्रामकता पहले के सालों में दिखाती रही है चीनी सेना और भारत पर एक मनोवैज्ञानिक दबाव बनाने की कोशिश करती रही है, वो तिकड़मबाजी अब नहीं चलने वाली।